ओके, तो गाइस Xiaomi का Mi 10i और Moto G 5G ये दोनों मोबाइल दोस्तों अभी के टाइम में इंडिया में सबसे सस्ते 5G mobile में से एक है, क्योंकि दोस्तों दोनों के जो प्राइस है वो ऑलमोस्ट दोस्तों सेम प्राइस ही है। सिर्फ दोस्तों स्टोरेज का ही यहाँ पर आपको फ़र्क देखने को मिलता है। बाकी सेम प्राइस पॉइंट पे दोस्तों आपको ये मोबाइल इंडिया में देखने को मिल जाते हैं। और बाकी जो इसके जो स्पेसिफिकेशन है वो भी गाइस दोनों के काफ़ी सारे स्पेसिफिकेशन जो है वो दोस्तों सेम ही है। तो ऑलमोस्ट ये दोनों मोबाइल दोस्तों प्राइस पॉइंट से लेकर काफ़ी सारे मामले में एक जैसे ही है। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों में से काफ़ी सारे लोग ऐसे कन्फ्यूजन में होंगे कि आखिर इन दोनों में से दोस्तों कौन सा मोबाइल लिया जाए और किस मोबाइल में दोस्तों हमारे 21-22 हज़ार रुपये जो है वो खर्च किए जाए। तो अगर आपके मन में भी इस दोनों मोबाइल को लेकर दोस्तों डाउट है तो बस इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देख लेना, क्योंकि अगर आपने इस वीडियो को एंड तक नहीं देखा तो गाइस हो सकता है कि आप इन दोनों में से एक मोबाइल को पसंद करने में गलती कर सकते हैं। तो इस वीडियो में गाइस इस दोनों मोबाइल के बारे में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ और साथ में दोस्तों एंड में मैं आपको ये भी दोस्तों बताऊंगा कि इन दोनों मोबाइल में से आप लोगों के लिए कौन सा मोबाइल परचेज करना बेटर होगा। तो बस वीडियो में गाइस एंड तक बने रहना और साथ ही यार चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और साथ ही वीडियो को अभी तक एक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दे और दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी जरूर कर दे। तो चले गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गाइस बात करते हैं इन दोनों के डिज़ाइन के बारे में। तो डिज़ाइन में दोस्तों मुझे पर्सनली यहाँ पर Mi 10i का डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है as compare to Moto G 5G, क्योंकि गाइस Moto G 5G का जो डिज़ाइन है वो गाइस काफ़ी पुराना हो चुका है। वहीं दोस्तों यहाँ पर Mi 10i में जो आपको डिज़ाइन मिल रहा है वो एकदम स्टाइलिश और कूल डिज़ाइन आपको देखने को मिल रहा है। और वही गाइस अगर यहाँ पर हम प्रोटेक्शन की बात करें तो यहाँ पर Mi 10i में दोस्तों आपको बैक साइड, आगे और पीछे दोनों साइड में दोस्तों आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का सपोर्ट देखने को मिलता है। वहीं गाइस Moto G 5G ने अभी तक कोई भी क्लियरिफाई नहीं किया है कि उसमें आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का सपोर्ट मिलता है या फिर नहीं मिलता है। तो यहाँ पर गाइस डिज़ाइन के मामले में डेफिनेटली दोस्तों Mi 10i बहुत ही अच्छा दिखता है दोस्तों as compare to Moto G 5G। अब गाइज यहाँ पर डिस्प्ले की बात करें तो ऑलमोस्ट दोस्तों दोनों में ही आपको डिस्प्ले जो है वो सेम देखने को मिलती है, ज़्यादा फर्क दोस्तों यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि यहाँ पर Xiaomi का Mi 10i में दोस्तों आपको 6.67 इंच का दोस्तों फुल HD plus display देखने को मिलता है। वही Moto G 5G में भी दोस्तों आपको 6.7 इंच का FHD plus display देखने को मिलता है। यहाँ पर दोनों में ही दोस्तों आपको IPS LCD वाला पैनल देखने को मिलता है। AMOLED panel दोस्तों दोनों में से एक भी मोबाइल में आपको देखने को नहीं मिलता। और यहाँ पर गाइस डिस्प्ले में एक और बड़ा फर्क दोस्तों दोनों मोबाइल में यह है कि दोस्तों Mi 10i में आपको जो है 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है, लेकिन वहीं Moto G 5G में आपको गाइस सिर्फ और सिर्फ 60 हर्ट्ज़ का ही रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जो है दोस्तों Mi 10i Moto G 5G से आगे है। तो यहाँ पर अगर हम प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं तो प्रोसेसर गाइस दोनों मोबाइल में आपको सेम मिलते हैं, स्नैपड्रैगन का 750G वाला दोनों में ही दोस्तों सेम प्रोसेसर आपको देखने को मिलता है। लेकिन अंतुतु स्कोर में Mi 10i जो है वो बीट करता है Moto G 5G को, क्योंकि इसका जो अंतुतु स्कोर है Mi 10i का वो Moto G 5G से थोड़ा ज़्यादा है।
लेकिन यहाँ पर प्रोसेसर ऑलमोस्ट सेम है, तो दोस्तों आपको तो परफॉर्मेंस भी गाइस आपको दोनों में सेम ही देखने को मिलने वाला है। और गेमिंग के लिए भी दोस्तों ये दोनों मोबाइल जो है वो सही है। और वही गाइस अगर इन दोनों के कैमरा के बारे में यहाँ पर देखें तो कैमरा में दोस्तों बहुत ही बड़ा फ़र्क है, बहुत ही बड़ा डिफरेंस है, क्योंकि गाइस Mi 10i में आपको जो क्वाड रियर कैमरा सेटअप मिलता है उसमें दोस्तों रियर साइड में सबसे मेन कैमरा जो है वो गाइस आपको 108 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। इसके अलावा तीन और कैमरा है दोस्तों, 8 + 2 + 2 मेगापिक्सल के तीन और कैमरा है। टोटल 4 कैमरा आपको Mi 10i में रियर साइड में देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर वहीं Moto G 5G की बात करें तो रियर साइड में यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरा वाला सेटअप देखने को मिलता है, जहाँ पर मेन सेंसर जो है वो सिर्फ 48 मेगापिक्सल का है और उसके अलावा 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का एक और यहाँ पर आपको कैमरा देखने को मिलता है। तो यहाँ पर कैमरा में दोस्तों बहुत ही बड़ा डिफरेंस है। अगर एक कैमरा के लिए आप मोबाइल ले रहे हैं तो यहाँ पर डेफिनेटली आप Mi 10i यहाँ पर पसंद कर सकते हैं as compare to Moto G 5G, क्योंकि यहाँ पर कैमरा का परफॉर्मेंस है वो गाइस 108 मेगापिक्सल का 48 मेगापिक्सल के बहुत ही ज़्यादा होने वाला है। तो यहाँ पर कैमरा के मामले में दोस्तों Mi 10i जो है वो कम्प्लीटली बीट करता है Moto G 5G को। यहाँ पर सेल्फी कैमरा दोस्तों आपको दोनों में ही सेम 16 मेगापिक्सल देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर गाइस बात करें इन दोनों के बैटरी परफॉर्मेंस की तो ऑलमोस्ट गाइस बैटरी भी इन दोनों में आपको सेम ही मिल रही है, क्योंकि यहाँ पर जो है Moto G 5G में आपको 5000 mAh की बैटरी मिल रही है, वहीं गाइस Mi 10i में आपको 4820 mAh की बैटरी मिल रही है। तो यहाँ पर थोड़ा सा फ़र्क है, लेकिन यहाँ पर जो फास्ट चार्जिंग है वो आपको Mi 10i में मिल रही है, क्योंकि यहाँ पर आपको 33 वोट का फास्ट चार्जिंग मिल रहा है और वहीं Moto G 5G में आपको 30 वोट का फास्ट चार्जिंग मिल रहा है। तो यहाँ पर बैटरी थोड़ी सी Mi 10i में कम है, लेकिन यहाँ पर फास्ट चार्जिंग है वो Moto G 5G से यहाँ पर आपको ज़्यादा फास्ट देखने को मिलता है। यहाँ पर गाइज Mi 10i में आपको तीन वेरिएंट देखने को मिलने वाला है, 6GB 64GB वाला, दूसरा है 8GB 128GB और तीसरा है 8 256GB वाला। वही Moto G 5G में आपको सिर्फ दो वेरिएंट ही देखने को मिलते हैं, 6 128 और 8 128GB वाला। तो यहाँ पर दोस्तों अगर प्राइस की हम बात करें, क्योंकि दोनों का प्राइस दोस्तों स्टार्टिंग प्राइस जो है वो सेम है, सिर्फ आपको स्टोरेज में ही गाइस फ़र्क देखने को मिलने वाला है। क्योंकि गाइस Mi 10i का जो स्टार्टिंग प्राइस है वो गाइस 20,999 है और Moto G 5G का भी दोस्तों स्टार्टिंग प्राइस जो है वो 20,999 है। लेकिन यहाँ पर जो स्टोरेज में फ़र्क है वो मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पर जो आपको Mi 10i में दोस्तों पहला जो वेरिएंट मिल रहा है 6 64 GB वाला, उसका स्टार्टिंग प्राइस 20,999 है। और Moto G 5G में जो आपको मिलने वाला है वो है गाइस 6 GB 128 GB वाला वेरिएंट मिलने वाला है 20,999 में। तो यहाँ पर सिर्फ आपको 64 GB internal storage मिल रहा है, वही Moto G 5G में आपको 128 GB वाला मिल रहा है। लेकिन यहाँ पर जो एक और दोस्तों बात यह है कि यहाँ पर Mi 10i का जो ये पहला वेरिएंट है दोस्तों 6 GB 64 GB internal storage वाला, वो अभी तक इंडियन मार्केट में अवेलेबल नहीं हुआ है। वहाँ पर कमिंग सून लिखा हुआ आ रहा है। तो कब तक दोस्तों ये हमें मार्केट में देखने को मिलने वाला है, इसके बारे में अभी तक कुछ भी पता नहीं है। और Mi 10i में दोस्तों आपको मेमोरी कार्ड लगाने का भी ऑप्शन नहीं मिलता है, तो उसको दोस्तों मेरे हिसाब से आपको 664 GB वाले वेरिएंट को ख़रीदना नहीं चाहिए। आपको सीधे 6 GB 128 GB वाला जो कि 22,000 में आपको मिल रहा है वहाँ पर दोस्तों देखना चाहिए। और बाकी परफॉर्मेंस और स्पेक्स जो है वो गाइस दोनों में ही सेम देखने को मिलते हैं, सिर्फ यहाँ पर कैमरा, प्राइस और गाइस फास्ट रिफ्रेश रेट में ही आपको यहाँ पर फ़र्क देखने को मिलता है। अगर आप बेटर कैमरा क्वालिटी के लिए एक मोबाइल खरीदना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप Mi 10i खरीद सकते हैं। और अगर आपको दोस्तों डिसेंट परफॉर्मेंस चाहिए सिर्फ परफॉर्मेंस के लिए, या फिर Moto G 5G का मोटो कंपनी के आप फ़ैन है तो डेफिनेटली आप moto g 5G पर जा सकते हैं। बाकी गाइज मैं यहाँ पर आपको सजेस्ट करता हूँ कि आपको Mi 10i खरीदना चाहिए। भले ही आपको गाइज 1000 रुपये यहाँ पर ज़्यादा देने पड़ रहे हैं, लेकिन इसका जो परफॉर्मेंस है और जो लुक है वो गाइज एकदम ही प्रीमियम फ़ोन का लुक है। तो यहाँ पर आपको Mi 10i दोस्तों इन दोनों मोबाइल में से सबसे अच्छा रहेगा। बाकी गाइज डिपेंड करता है आपकी पसंद के ऊपर। तो खैर मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि इन दोनों मोबाइल में से आपको कौन सा मोबाइल अच्छा लगा है और किस मोबाइल को ख़रीदना आप पसंद करेंगे। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर आपको Mi 10i खरीदना चाहिए, सभी मामले में ये बेहतर है Moto G 5G से। भले ही यहाँ पर आपको 1000 रुपये ज़्यादा देने पड़ रहे हैं, लेकिन फिर भी ये मोबाइल दोस्तों अच्छा है। तो खैर दोस्तों मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि कौन सा मोबाइल आप लोगों को अच्छा लगा है। मैं मिलता हूँ आपको अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।